भाई और बेनों, देश में हो रहे हर सुधार के सामने, हर परिवर्तन के सामने, कॉंग्रेस और उसके जैसे दल दिवार बन करके खड़े हो जाते हैं। आपने देखा है कि कैसे तीन तलाग के खिलाब कानून को इन लोगों ने हर बार रोका, हर तरह के बहाने बना करके रोका, मुस्लिम महन बेटियों को अधिकार मिले, उनके जीवन के एक बड़ा डर खत्म हो, और वो भी खुल करके जीए, इन दोलों को, ये सारे दलों को, इससे भी दिक्कत थी। ये लोग जमिन से इतना कट चुके हैं कि वास्तवीक सचाएं इन्हें नजर ही नहीं आ रही है। बेखुस हो जाएंगे, तीन तलाक के मुद्दे पर हमारे विरोध्यों का सांस देंगे, लेकिन हमारे विरोध्य दल को एक ही मंजिला काम करता है, उपर के सारे मंजिलों में विचारी नहीं आता है। ये भूल गए कि मुसल्मान पती के नाते हो सकता है, तीन तलाक उसको अच्छा लगे। वो भी सबको नहीं लगता था, एकाथ दो परसंट को साथ अच्छा लग भी जाए, लेकिन उस मुसल्मान को भी विचार आता था, कि मैं पती तो हूँ, लेकिन मैं पिता भी हूँ, मेरी बेटी अगर कहीं से तीन तला के कारण वापिस आई, तो उस बेटी का क्या होगा। उस मुसल्मान को ये भी पता था, कि मैं किसी बेहन का भाई भी हूँ, अगर मेरी बेहन तीन तला के कारण, अगर बीच बचाओ जीवन की मैं गर लोट आई, तो मेरी बेहन का क्या होगा। और इसलिए पती मुसल्मान था यही कॉंगरेस वालों की सोच थी, तला के पक्ष में खड़े विए लोगों के सोच थी, लेकिन मुसल्मान पुरूज भी सोचने लगा, कि इसके हटने से उनकी बेटी भी सुरक्षित हो जाएगी, उनकी बेहन भी सुरक्षित हो जाएगी, और इसलिए इतना बड़ा फैसला हुआ हिंदुस्तान में उसके सिलाब कोई आवाज नहीं उठी भाईयों मैं आपको एक और उदहन देता हूँ कुछ दिन पहले ही सरकार ने पश्यूओं के स्वास्त की सुरक्षा के लिए देश के सबसे बड़ा अभ्यान शुरू किया है पलवल समेथ पूरे हर्याना में तो पशूधान गाउं गरीब का बहुत बड़ा सहारा है आप बली बाती समझते हैं कि पशूओं में खूर और मुह की बिमारिया जिसको अंगरी जी में लोग कहते हैं फूट एंड माउट डिसीज से कितना बड़ा नुक्षान होता है कहां तो इनको खुले मन से यह कहना चाहिए था कि देश के 50 करोड़ पशूओं के मुप्त तिकाकरण का अभ्यान सफल रहे लेकिन यह लोग इस पर भी तरह तरह की बाते फैला रहे हैं भाई और बेनों देश की राइस साब है अब सिर्फ विरोध और प्रतिरोध की राजलीती नहीं चलेगी अब देश सिर्फ और सिरफ विकास चाहता है और मैं इस संतोज के साथ कह सकता हूँ कि भाजपार उसके साथ ही इसके लिए इमानदारी से प्रयास कर रहे हैं